हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जिस टॉपिक की हमारे चैनल पर बहुत ज़्यादा डिमांड हो रही थी, फाइनली वो वीडियो आज मैं बनाने जा रहा हूँ। सबसे ज़्यादा कमेंट इसी टॉपिक पर आ रही थी कि किसी भी Amplifier में माइक को कैसे लगाते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, ज़्यादा कुछ भी नहीं करना। अगर आपको ज़्यादा नॉलेज भी नहीं है तो आप इस वीडियो को देख के बिल्कुल अपने Amplifier पे माइक लगा सकते हैं। Amplifier कोई सा भी हो सकता है। फ़िलहाल मेरे पास अभी चौवालीस चालीस Amplifier है, जिसे मैंने कुछ ही दिन पहले Assemble किया हुआ है, सॉरी कुछ ही महीनों पहले Assemble किया हुआ है। और इसको Assemble कैसे करते हैं, एक एक पार्ट्स इसके कैसे जोड़ते हैं, उसका वीडियो हम आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। फिलहाल हम माइक का इसमें सेटअप करने वाले हैं, किस तरीके से माइक को लगाने वाले हैं। आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए। और हाँ, एक चीज़ आपको मैं हमेशा बोलता हूँ, बिना स्किप किए ही वीडियो देखना। बाद में कमेंट करके पूछते हैं सर ये कैसे होगा वो कैसे होगा। देखिए दोस्तों, हम अपनी वीडियो में बिल्कुल क्लियर कर देते हैं एक एक बात को, इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप किए ज़रूर देखें, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। कमेंट में आपको पूछने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर मन करे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं कहता नहीं हूँ, लेकिन मन करे तो कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम कोई भी चीज़ जो सिखाते हैं ना, बिल्कुल बारीकी से सिखाते हैं। और दूसरा चैनल भी है जिसमें हम मोबाइल रिपेयरिंग सिखाते हैं, उस चैनल को भी आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेसिक मोबाइल रिपेयरिंग ही सिखाता हूँ, ज़रूरी नहीं कि आप कोई कोर्स वगैरह किए हों या या फिर आपको हम हम बिना कोर्स वालों को ही सिखाते हैं। कोर्स वालों को सिखाने की ज़रूरत ही क्या है, हम तो सिर्फ उन्हीं के लिए वीडियोज़ बनाते हैं जिनको जो है, जो असमर्थ है कोर्स करने में और जो सीखना चाहते हैं प्रैक्टिकल करके, उनके लिए हम वीडियो बनाते हैं। तो फाइनली इसे हमने खोल लिया है और Amplifier में माइक को लगाने के लिए आपको इस टाइप के कनेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए, ये मैंने किसी पुराने Amplifier से निकाल के रखा हुआ है और ऐसे ही कई कनेक्टर आपको मार्केट में मिल जाएंगे। और एक कुछ और एग्जांपल दे, दे देता हूँ आपको इस टाइप के, ठीक है, जिसमें माइक लगता है। माइक नहीं बल्कि इस टाइप का एक सॉकेट होता है, अभी आपको मैं दिखाने वाला हूँ, तो इसमें लग जाता है। तो इस टाइप का आप कनेक्टर ले सकते हैं। आप चाहे तो छोटे वाले कनेक्टर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट ये वाला कंफर्टेबल रहता है सभी माइक को लगाने के लिए। तो इस टाइप का कनेक्टर आप ले लीजिए। और यहाँ पर मेरे को खाली स्पेस यहाँ पर मिल जा रहा है, मैं इसी पे आपको लगाऊंगा। अगर लग जाता है तो, नहीं अगर लग पा रहा है तो किसी खाली जगह पे आप इसको लगा सकते हैं इस तरीके से। अगर लग जा रहा है तो अच्छी बात है, नहीं लगता है तो आप किसी भी होल को चौड़ा कर सकते हैं। फिलहाल मैं इस Amplifier में नहीं लगाऊंगा, मैं सिर्फ आपको बता दूंगा कि किस तरीके से इसको हम कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, इसमें दो वायर आती हैं, एक ग्राउंड वाली जो कि यहाँ से कनेक्टेड रहती है, इसकी बॉडी से ही कनेक्टेड रहती है। मैं आपको थोड़ा सा और क्लियर और जूम दिखाऊं, जूम करके दिखाऊं तो बेहतर रहेगा। और हमारी वीडियोस फोर के में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ा सकते हैं।
चलिए, तो यहाँ पर एक कनेक्टर लगभग बीस तीस रुपये में मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए इसकी बॉडी के साथ जो वायर अटैच है वो ग्रीन वाली है, तो ग्रीन वाली हमारी ग्राउंड के साथ जुड़ जाएगी। ये जो ग्रीन है उसको आप एम्पलीफायर के ग्राउंड पे जोड़ लीजिए। एम्पलीफायर पे जहाँ पे आपको ग्राउंड मिले आप जोड़ लीजिए। ग्राउंड क्या क्या है, यानी कि इसकी बॉडी से भी आप अटैच कर सकते हैं। अगर बॉडी से अटैच नहीं करना चाहते हैं तो आप एक काम कर लीजिएगा, वॉल्यूम जो पोटेंशियोमीटर रहता है हमारा वॉल्यूम स्विच है ये वाला, ठीक है, ये वॉल्यूम का स्विच है और काम हमारा वॉल्यूम स्विच पे ही होना है सब, ये सारा का सारा। तो ये वॉल्यूम स्विच है ये वाला, मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ पहले ताकि आपको डिटेल में समझा सकूँ। ये वॉल्यूम स्विच है यहाँ पर, इसका जो आ, सबसे लास्ट वाला पॉइंट रहता है ये ग्राउंड का होता है। ये हमारा आ, इसकी बॉडी के साथ ही कनेक्टेड रहता है। मैं आपको एक बार चेक करवा के भी दिखा देता हूँ, भाई समझ लीजिए, समझेंगे तो आपको दोबारा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए मल्टीमीटर में आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर इसके साथ कनेक्ट रहता है। देखिए बॉडी के साथ ये सबसे लास्ट वाला पिन ग्राउंड का रहता है जो कि बॉडी के साथ कनेक्ट रहता है। तो इस ग्राउंड की पिन में हमने ये जो इसकी जो बॉडी वाला है ना, ये वाला हिस्सा बाहर का, ये ग्रीन वायर जिसमें जिसमें हमने जोड़ी है वो ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर लेनी है। तो आप यहाँ पर इसको कनेक्ट कर लो सबसे लास्ट में। इसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ दो स्टेप्स आपने फॉलो करने हैं। पहला स्टेप, इस वायर को आपने इधर जोड़ लेना है ग्राउंड के साथ में, ठीक है, और दूसरा वायर जो कि इसके जो बीच अंदर से इसके कनेक्ट रहता है जो कि नीला वाला है, उसको आपने वॉल्यूम स्विच के फर्स्ट पॉइंट पे जोड़ लेना है। देखिए इस तरीके से फर्स्ट पॉइंट पे इसमें जोड़ लेना है बस, और कुछ नहीं करना आपने। ये उखड़ गया, इसको भी हम यहाँ पे सोल्ड कर लेंगे। बस इस तरीके से फर्स्ट वाले में इसको जोड़ लेना है। ये देखिए इस तरीके से इसको जोड़ लेना है फर्स्ट वाले में, और ग्राउंड वाला लास्ट वाले में जोड़ लेना। बस यही सेटअप हम कर लेंगे माइक के लिए। अब इसमें एक चीज़ आपको मैं बता दूं, इसमें वही माइक सपोर्ट करेंगे जो माइक आपके बैटरी वाले होंगे। याद रखिएगा, जिसमें आपकी बैटरी लगती है वही वाले इसमें सपोर्ट करेंगे। और नॉर्मल आप अगर बनाना चाहते हो उसका सर्किट, उसका मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। ये उन्हीं लोगों के लिए बता रहा हूँ जो उस सर्किट का बवाला नहीं करना चाहते हैं। और दूसरा ऑप्शन भी आपको दे रहा हूँ, अगर इस टाइप का आजकल एक माइक वाला कार्ड आ चुका है जिसमें यहाँ पर इस तरीके से आपको माइक लगाने के लिए इस तरीके से ऑप्शन मिल जाता है, तो उस कार्ड को भी लगा सकते हैं। या तो आप उसको उस कार्ड को लीजिए, दो ढाई सौ रुपये में वो कार्ड आ जाता है ब्लूटूथ वाला, वो आपका आपके जो Amplifier में कार्ड लगा ना उसको रिप्लेस करके आप माइक वाला कार्ड लगा सकते हैं। उसमें माइक ऑप्शन भी दिया गया है। नंबर वन ये आप लगा लीजिए। नंबर टू आप उस सर्किट को बना लीजिए जो सर्किट हमने ऑलरेडी अपनी वीडियोज़ में दिया है, उसका भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। और तीसरा है ये वाला सिस्टम, सिर्फ आपने दो तार अपने वॉल्यूम के स्विच में जोड़ने हैं और ये आपने सॉकेट बना लेना है बस। इसको आपने जहाँ पर भी आपको खाली स्पेस मिल रहा है वहाँ पर इसको लगा लेना है। मैं सिर्फ आपको डेमो देने के लिए इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं लगाऊंगा नहीं। अब आपको इसमें कौन सा वाला माइक लगाना है, बैटरी वाला का इस्तेमाल लगभग अस्सी प्रतिशत यूट्यूबर करते हैं क्योंकि ये सस्ता और अच्छे बजट में आ जाता है। ये कोई स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है, सिर्फ मैं आपको माइक का वायरिंग बता रहा हूँ। काफ़ी लोग बोलेंगे स्पॉन्सर स्पॉन्सर कर रहे हैं, मैं ये नहीं कहूँगा कि इसको ले लो। आप लेना चाहते हो तो दूसरे माइक को ले लो, जो बैटरी वाला है उसको ले लेना जिसके अंदर बैटरी पड़ती है। तो इसको इस तरीके से हम इस लगा लेंगे और इसको लगाएंगे हम यहाँ पर। अब हमारा दूसरा काम है इसमें बैटरी लगाने का। मेरे पास ऐसे दो तीन माइक हैं क्योंकि आ, कुछ रखने पड़ते हैं, कभी जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ अगर वो ख़राब हो गया तो इसका इस्तेमाल हम दोबारा कर सकते हैं। मतलब आ, एक दो हमारे पास पीस रहते ही हैं इस माइक के। देखिए ये लगा लिया, बिना बैटरी के ये नहीं चलेगा। अगर आप नॉर्मल वाला सर्किट बनाना चाहते हैं तो नॉर्मल माइक को चलाना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक मैंने बना के रखा, उसको देख लेना बस। अब यहाँ पर ये जो माइक है हमारा रेडी हो चुका है इसके साथ चलने के लिए। एंड ये जो है इसको आ, अगर फ़ोन पे आप इसका इस्तेमाल करें तो स्मार्टफोन में रखना है, बाकी अगर हम इसको इस Amplifier के साथ लगा रहे तो ऊपर को कैमरा में स्विच करना है। तो अब ये चालू हो जाएगा और यहाँ पर ये मैं इसकी वॉल्यूम थोड़ा सा कम कर लेता हूँ एंड यहाँ पर इसके साथ स्पीकर और मैं बाकी इसका सेटअप तैयार कर लेता हूँ। ये Amplifier में मैंने एक सिस्टम बना के रखा हुआ है। आ, ये लाइट से नहीं चलता बल्कि अडोप्टर से चलता है, बारह वोल्ट के अडोप्टर से चलता है। ठीक है, बारह वोल्ट का अडोप्टर नॉर्मली कहीं भी मिल जाता है, तो इसमें ट्रांसफार्मर का इतना बवाला मैंने नहीं करा है। इसको ऑन कर लिया है और ये यहाँ पर चालू हो चुका है। देखिए अब स्पीकर लगाने के यहाँ पर देर है। और हाँ, ये हमने एक चैनल पे जोड़ा हुआ है और दूसरे चैनल के लिए आप दूसरे चैनल का जो वॉल्यूम का स्विच है इसके जस्ट नीचे वो ऐसे ही माइक का एक और कनेक्टर आप दूसरे वॉल्यूम के स्विच के उसमें जोड़ सकते हैं। आप चाहे तो उसमें एक इसका भी एक अलग से स्विच लगा सकते हैं, बट अगर आप इसका इस्तेमाल करें तो उस वक्त आप इस इस वाले कार्ड का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसको आप ऐसे छोड़ दीजिएगा, फिर भी ये चलेगा। अब मैं आपको इसका एक डेमो दे देता हूँ। यहाँ पर स्पीकर रख लिया है और देखिए ये किस चैनल पे है, पहले मैं कंफर्म कर लेता हूँ उसे। एक सेकेंड, ये हमारे दूसरे चैनल से कनेक्ट है, इधर से कनेक्ट है, तो इसको हम यहाँ पर जोड़ लेंगे।
बस। अब यहाँ पर आप एक मिनट इस आवाज़ को फुल कर लेता हूँ और आप यहाँ पर सुन सकते हैं। अभी अभी मैं जो माइक का इस्तेमाल कर रहा हूँ वो स्पीकर के पास में रख लेता हूँ, ये वाला माइक, ठीक है।
तो आप यहाँ पर सुन सकते हैं। कितना ज़बरदस्त साउंड हो रहा है। Hello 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 hello. Video को लाइक ज़रूर कीजिएगा।
देखिए एक मिनट, इसको मैं इस तरीके से दिखाता हूँ और इसके पर्दे हिलेंगे, देखिए।
Hello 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 hello, mic check, hello hello.
तो आप लोगों ने देखा सिर्फ एक कनेक्टर से ही हमने यहाँ पर आपको बता दिया कि किस तरीके से चलेगा। लेकिन याद रखिए इसमें जो बैटरी वाले माइक होंगे, भले बोया का हो भले किसी भी कंपनी का हो, वही वाला चलेगा और नॉर्मल नहीं चलेगा। और नॉर्मल सर्किट अगर वाल अगर नॉर्मल माइक आप चलाना चाहते हैं बिना बैटरी सिर्फ वायर वाला, उसके लिए अलग सर्किट मैंने पहले भी बना के रखा हुआ है, वो वीडियो काफ़ी बार सजेस्ट कर चुका हूँ। अभी भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, आप वहाँ पर उस सर्किट को बना सकते हैं। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, इस एम्पलीफायर का असेंबलिंग वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए, आप बहुत कुछ सीख जाएंगे। और इस स्पीकर को मैंने अपने यहाँ से इसका भी पर्दा चढ़ा के रखा हुआ है, आप पर्दा चढ़ाना भी सीख जाएंगे और इसको असेंबल करना भी सीख जाएंगे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। और इसमें बेस किट को कैसे लगाया जाता है, ये बेस किट है, यानी कि बेस टेबल किट है, इससे एक्स्ट्रा बेस और एक्स्ट्रा टेबल आता है, इसको भी आप एम्पलीफायर में लगाना सीख जाएंगे, उसका भी वीडियो आपको मैं सजेस्ट करूँगा। बाकी रही माइक की बात, अगर आपको दो तीन माइक मैं सजेस्ट कर दूंगा आपको, जो अगर जिसका रेट सही लगे आप बिल्कुल ले सकते हैं, जो इसी टाइप के जो बैटरी वाले माइक होंगे उसको मैं सजेस्ट कर दूंगा। बाकी ये वीडियो के लिए आप एक छोटा सा लाइक कर दीजिए और प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you for watching this video.